Veg recipes में आज हम खरबूजे यानी Muskmelon से चार तरह की इतनी टेस्टी डिश बनाएँगे, जो आपका बेबी कभी खाने के लिए मना नहीं करेगा। आपका बेबी खुशी खुशी उसे खा लेगा। मैं भी एक माँ हूँ और बेबी को खाना खिलाने की स्ट्रगल मैं समझ सकती हूँ। टेस्टी खाने के साथ न्यूट्रिशन मिल जाए तो और क्या चाहिए। Muskmelon एक ऐसा फ्रूट है जो fibre, vitamin A, vitamin C से भरपूर है। ये बच्चे के eyesight के लिए बहुत अच्छा है और बेबी का immune system जो है वो इसके antioxidant से बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। बच्चों में जो acid reflux होते हैं उसको भी ये शांत करता है। तो अगर आपके बच्चे को इससे कोई एलर्जिक प्रॉब्लम नहीं है तो ज़रूर ये रेसिपीज़ ट्राई कीजिएगा, अपने बेबी को ज़रूर खिलाइएगा। Muskmelon babies के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। Vitamin A, fibre और Vitamin C से भरपूर होता है। acidity reflux जो होते हैं बच्चों में वो उसे शांत करता है। तो हमने लिया है एक राइप Muskmelon जो ग्रीन कलर की धारी वाला आता है वो हमने लिया है। हमें ना ही ज़्यादा पक्का ना ही एकदम कच्चा Muskmelon चाहिए, हमें कुछ इस तरीके का Muskmelon चाहिए। ये मैंने काट लिया है इसे। इसके अंदर के बीजों को अच्छी तरीके से स्कूप कर लेंगे। अगर आपके फैमिली में हिस्ट्री हो allergies की Muskmelon से तो इसे मत दीजिएगा अपने बेबी को। आप जब भी कोई नई चीज़ इंट्रोड्यूस कर रहे हो आपके बेबी को, जैसे Muskmelon ये हुआ, तो पहले उसे अच्छे तरीके से मॉनिटर कीजिएगा कि आपके बेबी को कोई allergies नहीं हो रही है इससे या कोई डाइजेशन में प्रॉब्लम नहीं हो रही है, फिर ही इसे दीजिएगा आप। प्यूरे बनाने के लिए हमने Muskmelon को कट कर लिया है, रफली चॉप कर लिया है। अब इसे हम ब्लेंडर में डालेंगे और इसे बस ब्लेंड करना है हमें। ये प्यूरी मैंने अपने बच्चे को भी खिलाई है और उसने Muskmelon की सारी रेसिपीज़ को बहुत पसंद किया है। तो आप भी ज़रूर बनाइएगा इसे और अपने बेबी को खिलाइएगा। अगर आपको पीसने में थोड़ी दिक्कत हो रही है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो। Muskmelon puree is ready. Muskmelon rice pudding बना रहे हैं हम।
बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है, झटपट बन जाएगी। मुझे आशा है कि आपके बेबी को भी ये बहुत पसंद आएगी। तो इसके लिए हमने लिया है आधा कप राइस, बॉइल्ड राइस। आप इसके जगह पर अनकुक्ड राइस भी ले सकते हो, उसको भिगो के आप Pudding में डाल दीजिएगा। वैसे भी वो बॉईल होने वाला है तो उसमें कुक हो जाएगा। यह हमने सिंपली Muskmelon को पीस लिया है, ये Muskmelon puree है। और हमने लिया है एक tablespoon dry fruit powder, half cup दूध लिया है। अगर आपके बेबी को कोई डाइजेशन प्रॉब्लम है तो इसे डिसकंटिन्यू कीजिएगा, इसके जगह पर पानी डाल दीजिएगा। एक स्टील का पैन ले लेंगे, इसमें हम डालेंगे हमारी Muskmelon puree, फिर इसमें हम डालेंगे दूध। ये हमने Cooked Rice लिए हैं, आप चाहो तो चावल को भिगो के इसमें डाल सकते हो। वैसे भी ये बॉईल होने वाला है तो चावल भी इसमें कुक हो जाएंगे। इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे और इसे Reduce होने के लिए रख देंगे। इसे हमें बॉईल करना है और अपने बेबी के डिज़ायर्ड consistency तक कुक करना है। अगर आपका बेबी छः महीने का है और सॉलिड सभी चालू किए हैं तो उसे इसे पीस के दीजिएगा to be on the safer side. और अगर आपका बेबी एक साल से बड़ा है, जैसे कि मेरा बेबी है, तो उसे इस तरीके का दीजिएगा, thick consistency का। अब इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। हमारे खाने पे गार्निश होता है तो बेबी के खाने पे भी गार्निश होना चाहिए, हेल्दी गार्निश। तो अब हम इसके ऊपर डालेंगे Dry fruit powder जो हमने होममेड बनाया है। आप चाहो तो आप भी ऐसा बना सकते हो, इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है। इसके ऊपर Dry fruit powder डालेंगे। अगर आपको चाहिए तो आप जब बॉईल कर रहे हो सब चीज़ें तब भी डाल सकते हो। तो लीजिए जी, हमारी Muskmelon rice pudding ready है। आप भी अपने बेबी को ज़रूर खिलाएगा। Muskmelon smoothie आपके टॉडलर्स बड़े हो या आपका छोटा इन्फेंट हो, बहुत पसंद करेगा, ज़रूर बनाइएगा इसे। इसके लिए हमने लिया है Muskmelon, एक Banana लिया है छोटा और 2 टेबलस्पून दही लिया है। घर का दही है। अगर आपके बेबी को कोई allergies हो दही या Milk की चीज़ों से तो इसे मत डालिएगा। उसकी जगह पर इसकी consistency एडजस्ट करने के लिए पानी डाल दीजिएगा या फ्रेश Milk. तो ये मैं तीनों चीज़ें ब्लेंडर में डाल रही हूँ। मैंने Muskmelon डाल दिया है, मैंने Banana डाल दिया है और दही भी डाल दिया है। इसे हम ब्लेंड कर देंगे। देखिए इस तरीके का बना है। छः महीने से लेके इवन एडल्ट्स भी इसे पी सकते हैं। बहुत यमी बना है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आशा करती हूँ कि आपका बेबी भी इसे बहुत पसंद करेगा। इसे एक बाउल में निकाल लेंगे।
इसके ऊपर थोड़े नट्स डाल देंगे। ये हमारा नट पाउडर है। अगर आपका बेबी बड़ा है, टॉडलर है, तो आप इसके ऊपर स्लाइस किए हुए नट्स भी डाल सकते हो। तो लीजिए, हमारा Muskmelon Banana smoothie भी रेडी है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Muskmelon और Carrot दोनों हाईली न्यूट्रिशियस है। तो अब हम Muskmelon-Carrot Puree बना रहे हैं। इसको छः महीने से ऊपर के बच्चों को दे सकते हैं। तो हमने एक Carrot ले लिया है, इसे हम अच्छी तरीके से धो के छील लेंगे। इसे रफली चॉप कर लेंगे। आप इसे कुकर में भी बॉईल कर सकते हो, स्टीमर में स्टीम कर सकते हो। मैं कढ़ाई में करने वाली हूँ। बस ध्यान रखिएगा कि जो आप पानी बॉईल करने के लिए यूज़ कर रहे हो उसे डिस्कार्ड नहीं कीजिएगा, उसे आप ब्लेंड करने में यूज़ कीजिएगा, वही बहुत न्यूट्रिशियस होता है। तो ये हमने कट कर लिया है। पैन में हमने Carrot को और पानी को डाल दिया है। इसे हम ढक दे के बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये Carrot सॉफ्ट हो गई है। इसके ठंडे होने पर एक ब्लेंडर में मैंने खरबूजा ले लिया है और उसमें Carrot ऐड कर दी है और इसे हम अब पीस लेंगे। सिंपली हमने इसे पीस लिया है। ये देखिए, ये एकदम बढ़िया बनी है। ये मेरे बेबी ने बहुत अच्छे से खाई है। मैं आशा करती हूँ कि आपके बेबी को भी बहुत पसंद आएगा। तो आप भी जाए ज़रूर बनाएं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये चारों रेसिपी। मैं आशा करती हूँ कि आपके बेबी को भी ये बहुत पसंद आएगा। मेरे बेबी को तो ये बहुत पसंद है चारों। Have a happy parenting. Enjoy.